जय जगदम्बा। आज एक आपको मैं कहानी बताता हूँ कि एक बार एक गांव में आग लग जाती है और आग लग जाने के बाद में क्या होता है कि सब गांव वाले दूर खड़े होकर देखते हैं, कोई उस आग के नज़दीक नहीं जाता है और घर धू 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 करके जलते होते हैं। तो एक चिड़िया होती है वहीं पे और वो चिड़िया अपनी चोंच में जितना पानी हो सकता है उतना पानी लेके उड़े जाए और उस आग में डाले, फिर वापस आए और फिर चोंच में पानी भरे और डाले, और एक कौवा बैठा बैठा उसको देख रहा है। लेकिन ये सब जब चिड़िया का सब लोगों ने देखा तो उनके मन में आया कि एक चिड़िया होके इतना कोशिश कर रही है तो क्यों नहीं हम भी कोशिश करें। तो फिर सब गांव वालों ने मिलके सब ने इकट्ठे होके किसी ने बाल्टी से, किसी ने लोटे से, किसी ने घड़े से और वो आग में पानी डालना शुरू किया। आप सब जानते हैं संगठन में शक्ति होती है, एकता में ताकत होती है। सब लोग मिलके जैसे ही सब लोगों ने आग में पानी डाला वो आग बुझ गई और सब लोग खुश हुए और वो चिड़िया को धन्यवाद कहा। तो वो कौवे ने लास्ट में उस चिड़िया को पूछा कि भाई तेरा उस मुंह से चोंच से पानी डालने से उसका तो आग तो बुझने वाला था नहीं, तो तुम ये कोशिश करने का क्या फ़ायदा निकला तुम्हारा। तो चिड़िया ने एक बहुत ही बेहतरीन जवाब दिया जो आप सबको जानना चाहिए कि उसने बोला कि जिस दिन जिस दिन ये आग की कहानी चलेगी उस दिन मेरा नाम आग बुझाने वालों में आएगा, तुम्हारी तरह दूर बैठ के देखने वालों में नहीं आएगा। मेरे से जितना मेरी कैपेसिटी थी, पोटी थी, मैंने उतना कोशिश किया और फिर मेरी देखा देख सब लोगों ने किया और वो आग बुझी ना। तुम्हारी तरह दूर बैठ के छिप के देखने में नाम नहीं आएगा मेरा। जब भी इस आग की चर्चा चलेगी मेरा नाम हमेशा आग बुझाने वालों में आएगा। तो इंसान छोटा मोटा जो भी काम करता है, कर्म छोटा मोटा नहीं होता है। मनुष्य को हमेशा अपने कर्म पे भरोसा रखना चाहिए और कार्य करते आगे बढ़ना चाहिए। एक न एक दिन उसको उस कार्य में सफलता अवश्य मिलती है। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। जय जगदम्बा।